वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार दोस्तों दोस्तों थंबनेल तो देख लिया होगा आपने, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके मैं आ गया हूँ। आज तक आपको इतने डिटेल में कोई नहीं बताया होगा कि पीसीएस के क्या-क्या टॉपिक पढ़ के ही आप prelims को निकाल सकते हो। और ये यूपीएससी के लिए भी है स्पेशली, ठीक है, यूपीएससी और स्टेट पीसीएस के लिए मैं बता रहा हूँ, यूपीपीसीएस के लिए। तो बहुत ध्यान से समझिएगा जो मैं बता रहा हूँ, बहुत छोटा वीडियो, इसको बस जो मैं कह रहा हूँ उसको सुनिएगा ज़रूर, ठीक है। जैसे देखिए, सबसे पहले मैंने हिस्ट्री की बात करी तो एंशिएंट हिस्ट्री से आपको शुरू करना है। एंशिएंट हिस्ट्री में सबसे पहले आईवीसी मतलब इंडस वैली सिविलाइजेशन। अब इसमें आपको पढ़ना क्या-क्या है जो पेपर में आता है। सबसे पहली चीज़ आपको इसका मैप देखना है कि सिंधु सभ्यता कहाँ कहाँ तक थी, ठीक। उसकी जो इम्पोर्टेंट प्लेसेस हैं, जगह हैं, स्थान हैं, जैसे हड़प्पा, मोहनजोदाड़ो, लोथल, धौलावीरा, ठीक है, मांडा, चानहुदाड़ो, सुरकोटदा, ये सब जगह देखनी, कौन सी जगह कहाँ पर है, किस नदी के किनारे है, उसकी खोज किसने की है, ठीक, और उन जगह से क्या मिला है। जैसे मोहनजोदाड़ो से डांसिंग गर्ल मिली, ग्रेट बाथ जो थी वो मोहनजोदाड़ो से मिली है, ग्रेनरी मिली है, ये सब समझ के क्या बोला, जगह देखनी है, उस जगह से क्या मिला है, वो जगह है कहाँ, उस जगह की नदी कौन सी, उस जगह की खोज किसने की है, बस, ठीक है। और हड़प्पा की जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं, घोड़ा था, सील थी, कहाँ से ट्रेड करते थे, मेलुआ बोलते थे, कपास को हिंदन बोलते थे। तो कहने का मतलब है इस चैप्टर को अच्छे से ये ये चीज़ें पढ़ लेनी है, ठीक है। फिर वैदिक और लेटर वैदिक पीरियड में सारे ऋग्वेद, जो चारों ऋग्वेद हैं उसको अच्छे से पढ़ना है, कौन सा ऋग्वेद कौन सा वेद क्या कहता है, ठीक है। इम्पॉर्टेंट बुक्स जो हैं, सबसे ज़्यादा किस वेद में किस देवता के बारे में है, कितने श्लोक दिए हुए हैं, ये आपको पढ़ना है, ठीक है। फिर सोलह महाजनपद जो है वो आपको पढ़ने हैं, उनकी सबकी सोलह महाजनपद की राजधानी पढ़नी है, और उनमें से आठ महाजनपद उत्तर प्रदेश में जो हैं कौन-कौन से हैं प्रेजेंट में, कौन कहाँ है ये पढ़ना है, और उसकी राजधानी क्या है अच्छे से, ठीक है। फिर महाजनपद के जो रूलर रहे थे, जैसे हर्यक वंश, ठीक है, फिर नंद वंश, ठीक है, कालाशोक वगैरह जो आते हैं, ये आपको पढ़ना है, ठीक है। जैसे बिंबिसार, अजातशत्रु, इन सब के बारे में पढ़ना पड़ेगा, जिसको प्री मॉडर्न्स कहते हैं। बुद्धिज़्म, जैनिज़्म बहुत इंपॉर्टेंट है। जैनिज़्म के पहले तीर्थंकरा, चौबीसवें तीर्थंकरा, तेईसवें तीर्थंकरा। जैन फिलोसफी क्या कहती है, जैन जो महावीर स्वामी है, आदिनाथ है, उनका जन्म कहाँ हुआ, मृत्यु कहाँ हुई, इंपॉर्टेंट जो इनके त्रिरत्नास हैं वो क्या है। ऐसे ही बुद्धिज़्म में बुद्ध के बारे में सब कुछ पढ़ना है, ठीक है। किस राजा के कंटेम्प्रेरी थे, किस राजा ने कौन सी संगीति कराई, चार बुद्धिस्ट काउंसिल, फिर महायान हिनायन कब बने, जैसे चौथे बुद्धिस्ट काउंसिल में, ठीक है।
कौन सी बुद्धिस्ट काउंसिल कहाँ हुई है, कौन रूलर बुद्धिस्ट का था, ठीक है, ये सब पढ़ना है। ये सब मैं पढ़ा चुका हूँ, आप मेरे लेक्चर भी फॉलो कर सकते हो। फिर मौर्यास के बारे में पढ़ना है, सबसे इंपॉर्टेंट है मौर्य का एडमिनिस्ट्रेशन, कि आमत्यास किसको कहते थे, गुप्तचर को क्या कहते थे, ठीक है, इसकी इंपॉर्टेंट किताबें हैं, कौन सा ट्रैवलर किसके शासनकाल में आया, इंडिका किसने लिखी, ठीक है, ये सब। गुप्ता रूलर्स के बारे में अच्छे से पढ़ना है, सारे गुप्ता रूलर्स की क्रोनोलॉजी पढ़नी है, स्कंदगुप्त, श्रीगुप्त, स्कंदगुप्त, कुमारगुप्त, विक्रमादित्य, इन सब की क्रोनोलॉजी पढ़नी है, ठीक है, संवत, गुप्त संवत, ये सब अच्छे से पढ़ना है। कुशानास के बारे में पढ़ना है अच्छे से, ठीक है, क्योंकि इन्होंने सिक्के वगैरह चलाए थे। कुशानास में कनिष्क बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कनिष्क बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको कनिष्क के बारे में पढ़ना है। तो ये इंडस वैली सिविलाइजेशन से लेके यहाँ तक आप पढ़ोगे ना तो तीन से चार पाँच क्वेश्चन आते हैं जो आप आराम से कर ले जाओगे, ठीक है। मध्यकालीन भारत की बात करते हैं तो सिर्फ मिडिवल हिस्ट्री में आपको दिल्ली सल्तनत और मुगल पढ़ना है। अब दिल्ली सल्तनत में भी जैसे स्लेव, खिलजी, तुगलक, सैयद, लोदी, ये पांच डायनेस्टी हैं। सबसे लंबी कौन है, सबसे छोटी कौन है, उनके रूलर्स, इंपॉर्टेंट किताबें, इंपॉर्टेंट कौन सा दरबार में कौन था, जैसे अलबरूनी वगैरह हो गया, मोहम्मद गौरी वगैरह, मोहम्मद गजनी इससे पहले कौन किसके शासनकाल में था, किसने कौन सी किताब लिखी है, ये सब आपको पढ़ना है। मुगल में इंपॉर्टेंट सारे आपको युद्ध याद करने पड़ेंगे, battle of Khanwa, battle of Chandawar, ठीक है, जितने भी युद्ध हैं आपको इससे पहले भी जो पृथ्वीराज चौहान से युद्ध हुए ये सब याद करने हैं, डेट्स सारी याद करनी है और कौन सा युद्ध किसके बीच हुआ है ये याद करना है, ठीक है। बस दिल्ली सल्तनत, मुगल, मुगल की क्रोनोलॉजी जरूर याद रखना, ठीक है। आधुनिक भारत में बात करें तो समस्त यूरोपीय शक्तियाँ जो भी पोर्तुगीज से लेके फ्रेंच तक, पोर्तुगीज, फ्रेंच, डेनिश, ब्रिटिशर सब, अब इनके बीच में जितने युद्ध हुए हैं, चाहे वो एंग्लो मराठा युद्ध हो, एंग्लो फ्रेंच वॉर हो, कार्नेटिक युद्ध जिसको बोलते हैं, मैसूर युद्ध हो, प्लासी हो, बक्सर हो, कहने का मतलब है सारे युद्ध, सारे युद्ध और उनके रूलर, कौन जीता, कौन सी ट्रीटी हुई, संधि कौन सी हुई, ठीक है, कौन सी संधि किसके बीच में हुई। जैसे एंग्लो मराठा युद्ध लिखा, कौन सी संधियाँ हुई वो लिखा, एंग्लो मैसूर युद्ध लिखा, कौन सी संधियाँ हुई, एंग्लो बर्मा युद्ध, एंग्लो नेपाल युद्ध, सबकी डेट और संधियाँ आपको याद रखनी, समझ गए, युद्ध, संधि और उसकी डेट, ठीक है। किस यूरोपियन जो पावर थी, किसने फैक्ट्री कहाँ लगाई और कौन कब आया, ये सब युद्ध वगैरह बता दिए ना। रिवॉल्ट ऑफ 1857 में आपको कारण उसके याद करने हैं, कौन सा रूलर कहाँ से लीड कर रहा था, अंग्रेजों की तरफ कौन कहाँ से लीड कर रहा था, विद्रोह की शुरुआत कहाँ से हुई, क्यों विद्रोह दब गया, ये आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है। फिर गांधी जी की शुरुआत जब होती है, सारे मूवमेंट जितने होते हैं, सारे मूवमेंट जब गांधी जी आ जाते हैं भारत में 1915 से, सारे Champaran, Kheda Satyagraha, non cooperation, civil disobedience, आपका गोलमेज सम्मेलन, पूना पैक्ट, ठीक है, और आपका August declaration, Cripps mission, cabinet mission, Simon commission, Rowlatt act, Jallianwala Bagh. कहने का मतलब है अट्ठारह सौ सत्तावन से लेके उन्नीस तक की जितनी सारी घटनाएँ हैं ये आपको याद करनी है। आप कहोगे तो मैं इस पर एक अलग से टॉपिक खाली ले आऊँगा कि महत्वपूर्ण घटनाएँ अठारह सौ सैंतालीस से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक की, बस उसको याद कर लेना, इनमें से आपको क्वेश्चन मिल जाएंगे। फिर जितने रेवोल्यूशनरी मूवमेंट बंगाल में चलते थे, सचिन सान्याल वगैरह जो चलाते थे, वी डी सावरकर चलाते थे, अब जो आपकी अभिनव भारत सोसाइटी वगैरह है, ये सब है ना, जो रेवोल्यूशनरी मूवमेंट चलता था। काकोरी ट्रेन कांड है, खुदीराम बोस का, प्रफुल्ल चक्की का है, और भगत सिंह का है, जो आज़ाद हिंद फौज मतलब एच आर आर से बनी, जो सोशलिस्ट ऑर्गेनाइजेशन बनाते हैं, चंद्रशेखर चंद्रशेखर आज़ाद जी, है ना, Hindustan Republic Social Organisation. Congress के सारे सेशन आपको याद रखने हैं। कांग्रेस के जितने सेशन हुए ना, जितने नहीं, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो सेशन है उस पर एक मैं वीडियो भी बना चुका हूँ। इंपॉर्टेंट सेशन सारे याद रखने और उसके अध्यक्ष याद रखने हैं, ठीक है। सोशल रिफॉर्मर्स, कब कौन सा एक्ट पास हुआ, सती एक्ट कब आया, चाइल्ड मैरिज का हटाने का एक्ट कब आया, विडो मैरिज एक्ट कब आया, किसके टेन्योर में आया है ना, गवर्नर जनरल कौन था, वाइसरॉय कौन था, किसकी वजह से आया, ईश्वर विद्याचंद सागर ने विडो मैरिज करा, राजा राम मोहन राय ने सती प्रथा हटाई, ये सब सोशल रिफॉर्मर, ठीक है। आत्माराम पांडुरंग ने क्या बनाया और ज्योतिबा फुले ने क्या करा, ये सब सारे इंपॉर्टेंट जो गवर्नर जनरल है उनका टेन्योर आपको याद रखना है। जैसे वेल्सली ने क्या करा, जैसे सब्सिडरी अलायंस लाया, डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स पॉलिसी कौन लाया, है ना, ये सब आपको याद करना है इंपॉर्टेंट गवर्नर जनरल के लिए, सारे important governor general. Important books जो है, न्यूज़पेपर है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट डेट्स वो यहाँ कवर हो जाएंगी। इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन कौन सी किसने बनाई, जैसे सचिन सान्याल ने क्या बनाई और भगत सिंह ने क्या बनाई, चंद्रशेखर आज़ाद ने क्या बनाई, ठीक है, ये सब चीज़ें। तो ये आपका मोटा मोटा इतिहास, बस आपको इतना पढ़ना है, ये चीज़ें पढ़नी होती है इतिहास में। तो आराम से आप समझ लो बीस से तीस क्वेश्चन आते हैं, अस्सी परसेंट एक्यूरेसी रहेगी, तो पंद्रह से अट्ठारह क्वेश्चन आप इतने से पा जाओगे। पॉलिटी में जो आपको पढ़ना है, एक सबसे पहले पॉलिटी के पार्ट सारे याद कर लेने हैं, ठीक है, जितने पार्ट है आपको सारे याद कर लेने हैं। शेड्यूल उसके सारे याद कर लेने, बारह के बारह शेड्यूल। इंपॉर्टेंट आर्टिकल याद करने, इंपॉर्टेंट आर्टिकल उसकी सीरीज़ मैं बना चुका हूँ, आप देख सकते हो मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल की, मैं फिर कहोगे तो फिर बना दूंगा। जो आर्टिकल न्यूज़ में होते हैं, जो पोस्ट न्यूज़ में होती है उसको ज़रूर देखा करो। जैसे इलेक्शन कमीशन बहुत न्यूज़ में, इलेक्शन कमीशन का आर्टिकल न्यूज़ में आ जाएगा। सुप्रीम कोर्ट न्यूज़ में तो सुप्रीम कोर्ट के आर्टिकल न्यूज़ में आ जाएंगे, है ना। तो ये सब आर्टिकल ज़्यादा न्यूज़ में। करंट को ज़रूर फॉलो करो जो पोस्ट न्यूज़ में चल रही है। पीएम पोस्ट में तो पीएम का आर्टिकल कौन सा है, पीएम की पावर क्या है। प्रेसिडेंट न्यूज़ में आए तो प्रेसिडेंट की ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर क्या है, कौन से आर्टिकल में। प्रेसिडेंट के आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। इंपॉर्टेंट जो सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट है, जैसे Kesavananda Bharati case, Minerva Mill case, Maneka Gandhi case, ये सब इंपॉर्टेंट जजमेंट आपको याद करने हैं। DPSP, fundamental right, fundamental duty, sources of Indian constitution है, प्रियम्बल है, सिटीजनशिप है, ये आपको याद करने पड़ेंगे। प्रेसिडेंट चैप्टर को पढ़ना है, गवर्नर को पढ़ना है, PM, CM, council of minister अच्छे से पढ़ लेना है।
सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट को पढ़ना है अच्छे से, ठीक है, अच्छे से सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट को पढ़ लेना है। कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी जितनी है आपको वो पढ़नी है, नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी पढ़ लेनी है। पार्लियामेंट को बहुत ज़्यादा अच्छे से करना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। पार्लियामेंट करोगे तो स्टेट लेजिस्लेचर अपने आप हो जाएगा। पंचायती राज सिस्टम करना है आपको, पंचायती राज सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रियम्बल पढ़ लेना हो, क्या प्रियम्बल अमेंडमेंट हो सकता है या नहीं, अमेंडमेंट हुआ तो प्रियम्बल में कब अमेंडमेंट हुआ, है ना। इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स आपको पढ़ने हैं, इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स बहुत ज़रूरी है। इस पर मैं एक लेक्चर बना चुका हूँ, आप देख सकते हो, उसको कहोगे तो मैं फिर से बना दूंगा। इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट ज़रूर करने हैं, ये बहुत ज़रूरी है इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट। और सत्रह सौ तिहत्तर से उनतीस सौ सैंतालीस को जो एक्ट है, जैसे charter act important, government of India act nineteen nineteen, government of India act nineteen thirty five की कब द्वैत शासन केंद्र में लगा, कब द्वैत शासन प्रांतों में लगा, ये सब इतने से आपका काम हो जाएगा। एक मेकिंग ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, ठीक है, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है। और जो मिसलेनियस की बात कर लें पॉलिटी में, तो कौन पहला क्या था, जैसे पहला प्रेसिडेंट कौन था, पहला पीएम कौन था, पहला फाइनेंस कमीशन कौन था, ठीक है, पहला आप समझ लो स्पीकर कौन था, ये सब। पहली महिला स्पीकर कौन थी, पहली महिला मुख्यमंत्री, पहली महिला प्रेसिडेंट, पहली कोई महिला कैग बनी, पहली कोई महिला chief election commissioner, chief election commissioner पहला कौन था, सुप्रीम कोर्ट का जज पहला कौन था। जो भी पॉलिटिकल में अच्छा होता है सब भी पावरफुल हैं, जैसे PM, CM, president, high court जज, सुप्रीम कोर्ट जज, ठीक है, इन सब में पहला कौन था ये, ठीक है। अपने टेन्योर में कौन ख़त्म हुआ, मतलब किसकी की मृत्यु हो गई, जैसे जाकिर हुसैन की मृत्यु हो गई थी, ठीक है, कौन से प्रेसिडेंट, कौन से पीएम, ठीक है, किसकी मृत्यु हो गई, ये सब। प्रेसिडेंट प्रेजेंट में है अगर तो वो कौन से नंबर का है, पीएम प्रेजेंट में है तो कौन से नंबर का है, ये सब। पहली महिला कौन क्या थी, जैसे मीराबाई, मीरा कुमारी थी, वो पहली महिला स्पीकर थी, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको याद करनी पॉलिटी में, तो यहाँ से आप अच्छा स्कोर फैच कर सकते हो, बस इतनी चीज़ हो सकती, ठीक है। फिर आप बात कर ले ज्योग्राफी में, तो बहुत ही सिंपल है। इंडियन ज्योग्राफी प्री में सबसे ज़्यादा आती है, तो इंडियन ज्योग्राफी में वही एक बुक आप पढ़ डालो, ना बुक हो तो आप हमसे नोट्स ले सकते हो। स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज के इंडियन ज्योग्राफी में कंप्लीट कंप्लीट नोट्स ले लो, बस वही पढ़ना है। जैसे रिवर, माउंटेन, डैम्स, लेक्स, ठीक है, और ट्राइब्स जो होती हैं, मिनरल्स है, वाटरफॉल है, पासेस है, बॉर्डर है, ठीक है, ये सब इंपॉर्टेंट रहते हैं आपको इंडियन ज्योग्राफी में। वर्ल्ड ज्योग्राफी को पढ़ने का बहुत आसान तरीका है। क्या आसान तरीका ये कि हर कॉन्टिनेंट को पढ़ें। मैंने सेपरेट एक वीडियो बना रखी है प्लेलिस्ट में, अमेरिका बताया जैसे अमेरिका को, अमेरिका की मैंने सारी राजधानियाँ लर्न कराई हैं, अमेरिका के माउंटेन, रिवर्स, लेक, ग्रासलैंड, ठीक है, उसके अगर कोई डेजर्ट है, डेजर्ट, सब कुछ कॉन्टिनेंट कराया। तो आपको यही करना है, एक कॉन्टिनेंट उठाना है, उसकी सारी river, lake, desert, port, minerals, mountain सब पर डालना है, ठीक है। इससे क्या होगा, आपका पूरी वर्ल्ड ज्योग्राफी कवर हो जाएगी। जो देश न्यूज़ में चल रहा है उसका मैप देख लो, ठीक है। जैसे आप देखो यूएई में बहुत बारिश आरिश हुई, तो उसका मैप देखा कि पर्शियन गल्फ कहाँ पे है, कितने देश उसके आसपास लगते हैं, ऐसे मैप जरूर देखो, बिना मैप देखे वर्ल्ड ज्योग्राफी नहीं हो पाएगी, ठीक। पर्शियन गल्फ कहाँ है, रेड सी कहाँ है, ठीक है, गल्फ ऑफ ओमान कहाँ है, स्ट्रेट ऑफ हार्मोज कहाँ है, मेडिटेरेनियन सी कहाँ है, अटलांटिक ओशन है, ये सब चीज़ें मैप से होंगी, ठीक है। तो कहने का मतलब हर एक कॉन्टिनेंट को पढ़ो, उसका मैप बेस्ड पढ़ते जाओ, मैप बेस्ड ज़रूर पढ़ो, मैंने पूरा पढ़ा रखा है, आप उसको देख डालो, ठीक है। हर कॉन्टिनेंट को मैप बेस्ड देखो, मैप देखो, उसका राजधानियाँ ज़रूर लर्न करो। एक क्वेश्चन राजधानी का आता ही है, और किसका आता है, जो न्यूज़ में होती हैं, जो न्यूज़ में है, ठीक है। जैसे सियारा लियोनी थी देश न्यूज़ में, फ्री टाउन उसकी कैपिटल हो गई है ना, यूक्रेन की कीव हो गई। ऐसे ही आप देखोगे यूएई बहुत न्यूज़ में आया तो अबू धाबी हो गई, ऐसे, ठीक है। जो भी न्यूज़ में है वो पढ़ डालो, ठीक, ये हो गया। साइंस में बस बेसिक एनसीईआरटी अगर आपकी क्लियर है, टॉप पाँच सौ एमसीक्यू मैं करा दूंगा, पी वाई क्यू कर डालो और फुल लेंथ टेस्ट कर डालो, इनफ है। साइंस में बायो से ज़्यादा फोकस करो, जैसे विटामिन है, कौन सी बीमारी किससे होती है, किसकी फिजिक्स में यूनिट क्या है, कौन सा क्या यूज़ करता है, जैसे बैरोमीटर किस लिए यूज़ होता है, थर्मोमीटर किस लिए यूज़ होता है, ये सब। तो आपको बेसिक एनसीईआरटी पढ़ डालो सिक्स से टेंथ की, और कुछ नहीं पढ़ना है, हो जाएगा। सिक्स से टेंथ एनसीईआरटी पढ़ लो, top five M C Q, P Y Q, full length test. नहीं ये पढ़ना चाहते हो तो एक पूरा पापा वीडियो पढ़ा है स्टडी फॉर सिविल, वो देख लो। वो भी नहीं देखना चाहते हो तो नोट्स ले लो हमारे साइंस के। मैंने तो साइंस का पूरा लेक्चर कवर करा रखा है, फिजिक्स खत्म हो गई है, केमिस्ट्री के दो लेक्चर शुरू हुए हैं, ठीक है। अभी केमिस्ट्री खत्म होकर बायो करा दूंगा, तो मेरे पूरे लेक्चर आप देख सकते हो साइंस के, प्लस पाँच सौ एम सी क्यू करना, plus G S full length करना, plus P Y Q, science हो जाएगी, ठीक। इससे ज़्यादा नहीं करना है। इकोनॉमिक्स बहुत ही आसान है। इकोनॉमिक्स में बस आपको जो न्यूज़ में टर्म चल रहे हैं, जैसे डिसइन्वेस्टमेंट क्या है, कैपिटल बजट क्या है, ठीक है, करंट डेफिसिट क्या है, करंट अकाउंट डेफिसिट क्या है, और बैलेंस ऑफ ट्रेड क्या है, सी और आपका रिजर्व कैश रिजर्व रेशियो क्या है, रेपो रेट क्या है, रिजर्व रेपो रेट क्या है, जो भी न्यूज़ में है बस वो पढ़ लो, इंपॉर्टेंट है। फाइव ईयर प्लान ज़रूर याद रखने, हर साल एक सवाल आता ही आता है, सारे फाइव ईयर प्लान की डेट याद रखनी है और कौन से फाइव ईयर प्लान की क्या थीम थी, जैसे पहले में एग्रीकल्चर था, दूसरे में इंडस्ट्री थी, इस टाइप के आपको याद रखना है, ठीक है। यूपी बजट है, सेंट्रल बजट है, स्कीम्स है, और बजट में जो शब्द इस्तेमाल होते हैं वो तो मैंने बताया, जैसे करंट डेफिसिट क्या होता है, करंट अकाउंट डेफिसिट क्या है, करंट सरप्लस क्या है, रेवेन्यू डेफिसिट क्या है, ये सब इसके शब्द आपको पता होने चाहिए। एस डी जी सत्रह जो गोल दिए हुए हैं वो आपको अभी भी याद रखने हैं, क्योंकि 2030 तक वो काम आएंगे। पोवर्टी की जो इंपॉर्टेंट कमेटियाँ बनी, लकडावाला कमेटी, सचिन वो तेंदुलकर कमेटी हो गई है, ठीक है, ये आपको कमेटियाँ याद कर लेनी है, इंपॉर्टेंट कमेटी पूछ लेता है उनका टाइम, इंपॉर्टेंट कमेटी याद कर ली। इन्वायरमेंट में बहुत आसान, बस आपको इंपॉर्टेंट जो डेट्स हैं, जैसे अर्थ डे बाईस अप्रैल को है, योगा डे कब है, ठीक है, और वेटलैंड डे दो फरवरी होता है, टाइगर डे कब मनाया जाता है, पॉपुलेशन डे ग्यारह जुलाई होता है, ये सब चीज़ें आपको इंपॉर्टेंट डेट्स एक हो गई। कॉन्फ्रेंसेस कब कहाँ होती है, जैसे क्योटो प्रोटोकॉल कहाँ हुई है, कब हुई है, पेरिस एग्रीमेंट कब हुआ है, लेटेस्ट में कॉप अट्ठाईस कहाँ हुआ है, तो इंपॉर्टेंट कॉन्फ्रेंस और इंटरनेशनल लॉ जो बन रहे हैं इन्वायरमेंट के वो न्यूज़ से हो जाएंगे, ठीक है। इंपॉर्टेंट लॉज भारत के, जैसे वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट उन्नीस सौ बहत्तर, forest conservation act, environment protection act, ठीक है, और ये सब आपको याद कर लेने। बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट भारत में कितने हैं ये आपको याद रखने, लेटेस्ट में कौन बना है, करंट में कौन है, ये याद कर लेना है।
वेटलैंड, वेटलैंड भारत में कितने हैं, वेटलैंड होता क्या है, रामसर कन्वेंशन कब आया, ठीक है, भारत में कितने वेटलैंड है, ये कर लेने। नेशनल पार्क की बात करनी, जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ में चल रहा है वो कर लेना है, जो भी न्यूज़ में चल रहा है, और बाकी नेशनल पार्क आपको हर देश के कर, हर राज्य के कर लोगे ज़्यादा बेहतर रहेगा, ठीक है। नेशनल पार्क एक क्वेश्चन ज़रूर मैचिंग में आता है। इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो न्यूज़ में चल रही है वो कर लो, सबसे बड़ी कौन है, सबसे छोटी कौन है, वो कर लो, हो जाएगा काम। जो भी स्पीशीज़ न्यूज़ में चल रही है वो ज़रूर करो, कौन सी स्पीशीज़ कहाँ पाई गई है, ठीक है, बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहती है जो स्पीशीज़। जैसे ऊद बिलाव अभी देखा गया कि भैया जो नीरू नदी है झेलम की सहायक, वहाँ पे मिली है, तो वो कहाँ मिली, ये सब स्पीशीज़ न्यूज़ में है। आई यू सी एन की रेड डाटा वो एक बार ज़रूर पढ़ो कि इंडेंजर्ड स्पीशीज़ को कब माना जाता है कि दस हज़ार प्रजाति हैं या नहीं, विलुप्त प्रजाति कब मानी जाती है, है ना, किसको किस लिस्ट में डालते हैं, I U C N red data book पढ़ना पड़ेगा। और कौन सा हेडक्वार्टर किसका कहाँ पे इंपॉर्टेंट जो है I R में, ये आपको पढ़ना है, ठीक है। जैसे डब्ल्यू टी ओ का हेडक्वार्टर कहाँ है, डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर कहाँ है, कौन सा रिपोर्ट कौन निकालता है, ये तो मिसलेनियस में हो गया। मिसलेनियस में आपको यूपी का सेंसस, इंडिया का सेंसस, लाइव स्टॉक सेंसस, ठीक है, यूपी का जो सेंसस लाइव स्टॉक का आया वो पढ़ लेना है, और कौन सा हेडक्वार्टर कहाँ है, इससे आपके छः से आठ सवाल कवर हो जाएंगे। यूपी जी के मैंने ग्यारह लेक्चर पढ़ाए, कुछ मत करो, बस वो देख डालो, पाँच सौ एम सी क्यू भी डाल दिए वो देख लो, पी वाई क्यू कर लो, बस कुछ नहीं करना है, बस इतना prelims में करना है। इसको अगर वीडियो मेरा सेव कर लो, नहीं समझ में आया फिर से देखो, नोट कर लो, इससे ज़्यादा आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। छः महीने पाँच महीने अगर बिगनर हो, छः महीने भी लगाओगे, पाँच छः घंटे डेली पढ़ोगे, सब कवर हो जाएगा, ठीक है। तो ये था पूरा मिसलेनियस में ध्यान रखना, UP census, India census, livestock data हो गया, ठीक है, एग्रीकल्चर डाटा हो गया, और आपका मिनरल डाटा हो गया, ठीक है। इससे ही आपका आठ से दस सवाल, और कौन सा हेडक्वार्टर कहाँ है, ठीक है। और इस चैनल पे सब कुछ जो मैंने बताया सब करा रहा हूँ, आधी चीज़ें हो चुकी हैं, आधी चल रही, तो आप इसको फॉलो कर सकते हैं। और यही सब तैयारी आप हमारी एकदम डिसिप्लिन्ड वे में अगर करना चाहते हैं तो हमारे पेड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। ये सब आपको डे वाइज कराया जाएगा, पूरी प्लानिंग के साथ शेड्यूल बनता है, कब आपको कौन सा वीडियो मिलेगा, कब आपको कौन सी पीडीएफ मिलेगी, कब आपको क्या पढ़ना है, करंट अफेयर्स सब कुछ मिलेगा आपको। देखिए इसमें करंट अफेयर्स छूट गया, करंट अफेयर्स को भी अगर मैं बता दूँ तो करंट अफेयर्स का मैं बता ही चुका हूँ, तीस से चालीस क्वेश्चन का वेटेज होता है करंट अफेयर्स का, तो बस इतना आपको करंट में कर लेना है। करंट सिर्फ एस सी एस को फॉलो करना और कुछ नहीं, मैगजीन ले लो चाहे वीडियो देख लो, मैगजीन देख लो उसको पढ़ डालो, ठीक है। न्यूज़पेपर ज़रूर पढ़ो, बिना न्यूज़पेपर के काम नहीं होगा, न्यूज़पेपर ज़रूर फॉलो करो, कोई भी न्यूज़पेपर, ठीक है। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना।